हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Health7 में। फ्रेंड्स, बच्चे का सुसु कैसे खोलें, बच्चे का सुसु कब से खोलना चाहिए, या हम कितने दिन तक बच्चों के सुसु खोलने का प्रोसेस कर सकते हैं, और बच्चे के सुसु की साफ़ सफाई कैसे करनी चाहिए। अगर बच्चा तीन साल, चार साल, पाँच साल का हो गया, उस केस में अभी तक सुसु नहीं खुला है तो हम क्या करें, और बच्चे का सुसु हमें दिन भर में कितनी बार खोलने का ट्राई करते रहना चाहिए। ये कंप्लीट वीडियो आज इस पे है क्योंकि कुछ पेरेंट्स का कमेंट आया था कि मैम प्लीज़ मुझे बताइए, क्योंकि जब न्यूली पेरेंट होते हैं तो या फिर उनके यहाँ कोई बड़े बुजुर्ग नहीं होते हैं तो उन्हें आइडिया नहीं होता है कि बच्चे का सुसु कैसे खोलना है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि विहान मेरा दो साल का हो गया है और उसका सुसु मैंने कैसे खोला है ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है जो मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ। साथ ही इस वीडियो में मैं ये भी बताऊँगी कि मेरे बगल में जस्ट एक भाभी रहती थी, उनका बेटा तीन साल का हो गया था, उनके बेटे के साथ क्या प्रॉब्लम हुई थी जब सुसु नहीं खुल पाया था। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अगर आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। एज ए पेरेंट्स मैं ये सोचती हूँ कि आप लोग भी एक पेरेंट्स हैं तो मैं आप लोगों का दिल से मदद करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आपके बच्चे के साथ कोई प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए सभी टॉपिक पे मैं एक एक वीडियो ज़रूर बनाती हूँ। मैं यूट्यूब पे सर्च में देखी तो मुझे लगा कि बेबी का प्राइवेट पार्ट खोलने का, बेबी सुसु कैसे खोले, बेबी के सुसु की साफ़ सफाई कैसे करें, ये सर्च हर एक दो मिनट पे आप लोगों के द्वारा किया जा रहा था। इसलिए मुझे लगा कि मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ, मैं भी आप लोग उससे कुछ सीख पाएँ और अपने बच्चे का सुसु बिना किसी प्रॉब्लम के आसानी से खोल पाएँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये बता दें आपको कि जो मेरी पड़ोस की भाभी थी, उनका बेटा जो है तीन साल का हो गया था और उनका सुसु नहीं खुल रहा था। लास्टली वो गांव से एक दादी मतलब हैं, उनको बुलाएं जो दाई का भी काम करती हैं, जा जा के डिलीवरी भी करवाती हैं घर घर पे। जब वो दादी को बुलाएं, दादी आके जब बच्चे का सुसु खोली तो उन्होंने पूछा दादी कितने दिन में खुल जाएगा? तो दादी तो मार एक्सपीरियंस वाली लेडीज वो कह रही हैं अरे दो दिन में खुल जाएगा, तीन दिन में, मतलब वो अपने फूले ना समाने चक्कर में बोली तब तो दादी आप खोल दीजिए, बहुत बढ़िया, मैं तो बहुत परेशान थी तीन साल से। एक दिन, दो दिन, दो दिन तो अच्छे से उन्होंने ट्राई किया, तीसरे दिन वो क्या की बहुत तेज़ से पकड़ के उसका सुसु खोल दी। लास्टली क्या हुआ कि उसके सुसु से ब्लड आने लगा और टॉयलेट करना भी बच्चे ने बंद कर दिया। फिर उन्हें डॉक्टर को दिखाना पड़ा और नौ डॉक्टर ने एडमिट करने के लिए बोल दिया और बच्चा एडमिट हुआ। बच्चा सोलह दिन बाद हॉस्पिटल से आया, अभी जाके उसका कंडीशन ठीक है। तो फ्रेंड्स, आप ऐसी गलती ना करें। हम इस वीडियो में आपको ये बताएंगे कि नवजात का शिशु जो सुसु है वो कैसे खोलें, क्योंकि नवजात बच्चों का सुसु खोलना बहुत ही इजी होता है अगर हम शुरू से ट्राई करें तो। लेकिन अगर बच्चा हमारा दो साल से ऊपर हो रहा है उस केस में हम बच्चे की सुसु कैसे खोलें बिना किसी प्रॉब्लम के।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि जब बच्चा पैदा हो रहा है उसी दिन से हमें बच्चे का सुसु खोलना है। सुसु का मैं ऐसे वीडियो अगर डाल रही हूँ यूट्यूब पे तो यहाँ पे गाइडेंस मतलब गाइडलाइन है कि हमें बच्चे के प्राइवेट पार्ट को नहीं दिखाना, लेकिन फिर भी मैं प्रैक्टिकली वीडियो यूट्यूब पे डालूँगी, आप लोग उसे ज़रूर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मतलब ठीक है मेरा वीडियो चलेगा, डिलीट होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप लोग इससे कुछ सीख पाएंगे, ये अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स, जो बेबी होता है जब वो डे वन पैदा हो रहा है हम उसकी मालिश करते हैं, उसी समय से हमें देखना है कि बच्चे का सुसु हल्का हल्का सा एकदम ऐसे छेद जैसा दिखाई देगा, मतलब जैसे ये बच्चे का मान लीजिए नुन्नी है, हम इसे देखेंगे तो ऐसे छेदा जैसा दिखाई देगा। हमें क्या करना है, वहाँ पे थोड़ा सा ऐसे हाथ से ऐसे ऐसे करना है और तेज़ी से फूंक मारना है। ऐसे देखिए हाथ से बिल्कुल इस तरीके से कर लेना है और तेज़ी से इस तरीके से फूंक मारना, तुरंत दूसरे हाथ से ऐसे दबा देना है। ये काम हमें करना है डे वन से। जब हम पाँच दिन छः दिन ऐसा काम कर ले रहे हैं तो फिर हम देखेंगे थोड़ा थोड़ा नीचे तक वो खुलने लगता है। हमें कभी भी बच्चे के सुसु के साथ प्रेशर नहीं लगाना है, ज़बरदस्ती नहीं करना है। फिर उसके बाद हम देखेंगे थोड़ा बहुत वो खुलने लगता है। जब वो खुलने लगे तो आप उसे थोड़ा नीचे तक सरकाइए जहाँ तक वो खुल पाए। उसके बाद खूब अच्छे से हल्का शीत गर्म तेल करके, जो तेल आपके घर में ईजली यूज होता हो, जैसे सरसों का तेल हो गया, आप वो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हल्का शीत गर्म जो बच्चे का स्किन सह पाए, वहाँ उसका नुन्नू जितना खुला रहेगा वहाँ पे लगाना है और उसको तेज़ी से खींच देना है। ये काम अगर आप कंटिन्यू तीन महीने तक कर लेते हैं, तीन महीने तक, तो आप देखेंगे कि बेबी का सुसु पूरी तरीके से खुल जाएगा, क्योंकि डेली डेली थोड़ा थोड़ा खुलता है, एक बार में झटके से नहीं खुलता सुसु। लेकिन अगर आपका बच्चा दो साल से ऊपर हो गया या डेढ़ साल का हो गया, अभी तक आपके बेबी का सुसु नहीं खुला है, तो बिल्कुल भी परेशान होने की बात नहीं है, क्योंकि पाँच साल तक हम बच्चे का सुसु नेचुरली खोल सकते हैं, इसमें थोड़ा भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि जब मेरा विहान हुआ था मुझे भी आइडिया नहीं था कि बच्चे का सुसु कैसे खोलना है, तो मैं दो तीन महीने तक तो बिल्कुल भी मतलब नहीं आइडिया था। तीन महीने बाद मैं अपने मायके गई, वहाँ पे मेरी एक आंटी थी घर के बगल की, मतलब मेरी मम्मी से भी ज़्यादा एजेड हैं वो, वो आई तो मम्मी बोली कि बताइए कैसे क्या होगा, सोनी का बच्चा आया है। तो वो आंटी मुझे बताई कि बेटा शुरू में पहले दिन से ही खोलना चाहिए, चलो ठीक है नहीं खोली कोई बात नहीं, अब तुम्हारे बेबी का सुसु खुल जाएगा, घबराने वाली बात नहीं है। फिर इसके साथ मेरी बड़ी मम्मी थी, वो भी मुझे गाइडेंस देती रहती कि बच्चे का सुसु कैसे खोलना है। मतलब बेटा होने के बाद दो चार लोग मेरे जीवन में ऐसे थे जो मुझे गाइडेंस देते रहते थे, जैसे मेरी छोटी दादी थी, वो भी मुझे बहुत गाइडेंस दी है कि बच्चे का सुसु कैसे खोलना है। शुरू में कुछ दिन उन्होंने खोला भी है। फिर जो आंटी बता रहे हैं, मेरी बड़ी मम्मी, ये तीन लोगों का बड़ा सहयोग रहा है, उन्हीं से मैंने सीखा और यही एक्सपीरियंस मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, क्योंकि बच्चों के साथ कभी ज़बरदस्ती नहीं की जाती है। लोग कहते हैं कि बच्चों का सुसु दो दिन में खुल जाएगा, चार दिन में, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो हैं कि तीन दिन में बच्चे का सुसु खोले, एक घंटे में बच्चे का सुसु खोले, लेकिन ये पॉसिबल है ही नहीं। यकीन मानिए कि वो सारे लोग झूठ बोलते हैं। बच्चे का सुसु खुलने में समय लगता है। वो सीधे सीधे मैंने बताया कि बच्चा डे वन से जब पैदा हो रहा है तब से लेकर तीन महीने कंटिन्यू करेंगे तो आप देखेंगे बच्चे का सुसु खुल गया। अगर नहीं खुला तो तब तक आप कंटिन्यू करिए जब तक बच्चे का सुसु नहीं खुल जा रहा है। लेकिन यदि आपका बच्चा बड़ा है और अभी भी सुसु नहीं खुला, आपने पहले ध्यान नहीं दिया किसी कारणवश, या तो आपको पता नहीं था या आप समझ नहीं पा रही थी, जो भी हो, अब आपको लगता है कि बच्चे का सुसु नहीं खुला है, प्रॉब्लम होगी, तो आप क्या करें कि उसको खोलने का उपाय क्या है मैं आपको बताती हूँ। बहुत ही ईजी है, जिसे करके आप अपने बच्चे का सुसु आसानी से खोल सकती हूँ घर पे ही नेचुरल तरीके से, बिना बच्चे के किसी दर्द सहे। तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि आपको सुसु जो है, मान लीजिए बच्चे का नुन्नी है, आपको इसको थोड़ा सा थोड़ा सा नीचे करना है, जितना हो पाए हल्का सा नीचे करिए और एक धारदार पानी, जैसे मान लीजिए मग से गिराइए तो धारदार गिराइए, नहीं कि एक मग लिए उड़ेल दिए, ऐसा नहीं, धारदार, या फिर किसी बॉटल में छेद करके पाइप के रास्ते से पतला सा धार उस पर गिराइए पानी का, उसको गिराइए। फिर उसके बाद धुलने के मतलब वो जब धुला जा रहा है उसको सूती कपड़े से, अच्छे से कॉटन के कपड़े से साफ़ कर दीजिए, लेकिन वो कपड़ा साफ़ होना चाहिए। उसको साफ़ कर दीजिए और साफ़ करने के बाद उस पर जो भी आपके घर में, जैसा मैंने पहले बताया है कि जो भी तेल यूज होता हो, चाहे वो सरसों का हो या फिर नेचुरल कोई भी तेल हो, आप उसे, लेकिन सरसों लगाएंगे तो ज़्यादा बेस्ट है। आप उसको क्या करें, हल्का शीत गर्म करके बच्चे के नूनी पे जितना खुला है, जितना आपने साफ़ किया है उतने पे लगा दें। उसके बाद आप उसको खींच दें, तुरंत खींचना है, मतलब एकदम ये नहीं कि खोल के आपको रख देना है, क्योंकि हवा लग जाएगा तो फिर वो बंद नहीं होता है। तो आपको उसे तुरंत क्या करना है, खींच देना है। और ये काम आपको दिन भर में तीन बार करना है। आप ऐसे ऐसे करते रहिए। आप जब भी बच्चे का सुसु आपको जैसे सुबह कर लीजिए, दोपहर कर लीजिए, शाम कर लीजिए, तो आपको फिर ऐसे हल्का सा खोलना है, फिर वैसे धारदार पानी गिराना है, कॉटन के कपड़े से उसको साफ़ करना है, फिर तेल लगा के और फिर ऊपर खींच देना है। ये काम अगर आप कर रहे हैं कंटिन्यू तो आप देखेंगे एक से दो महीने, तीन महीने में आपकी बेबी का सुसु खुल जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के। आपको ये बिल्कुल ध्यान देना है कि आपको कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है। अगर आप सोचेंगे कि एक बार में खुल जाए तो बच्चे के सुसु से ब्लड आ सकता है। और आपको इस बात का भी ध्यान देना है कि किसी भी दाई से जो आपके यहाँ मालिश करने आ रही हैं बच्चे का, या आस पड़ोस की दाई होती हैं आ जाती हैं, उनसे भी ये काम नहीं करवाना है। जैसा मैंने पहले बताया भाभी के साथ ऐसा हो चुका था उनके बच्चे के साथ, तो आप ये काम हो सके तो खुद करें, या आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग हों आप उनसे करवाएं, क्योंकि बड़े बुजुर्ग का गाइडेंस अच्छा होता है, आप उनसे करवाएं। और अगर आप दाई से करवा रही हैं तो ये काम दाई आप खुद बैठ के सामने देखें कि दाई थोड़ा-थोड़ा करके दिन भर में कई बार खोल रही हैं, ऐसा नहीं कि एक बार में उन्होंने सीधे खींच दिया जैसा भाभी के बच्चे के साथ हुआ था, तो ऐसा ना हो।
फ्रेंड्स, अगर आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे बच्चे का सुसु आसानी से खुल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर आपका बच्चा पाँच साल से बड़ा हो गया है या आपने ये प्रोसेस एक साल तक कर लिया और बच्चे का सुसु नहीं खुल रहा है, ऐसे में आप डॉक्टर से ज़रूर मिलें, क्योंकि फिर बच्चे की चमड़ी पूरी तरीके से चिपक गई होती है और बच्चे का सुसु नहीं खुल सकता। बच्चे को वो सुसु काट के ही खोलना पड़ेगा और ये काम डॉक्टर ही करेंगे। तो लास्टली आप डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करिएगा। ये वीडियो कितना आपके लिए इन्फॉर्मेटिव था हमें कमेंट करके बताइएगा। आपका कोई और क्यूरी हो तो कमेंट करिएगा, हम फुलफ़िल करने की कोशिश करेंगे। हमारा ये व्हाट्सअप नंबर है, ये मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आपको यूट्यूब पे भी दिख जाएगा। उस पर आप कोई भी क्यूरी हो ज़रूर कॉल करके बताइए, मैसेज डालिए और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए ताकि आपसे जुड़े हुए जितने भी लोग हैं वो लोग इस चीज़ को जान पाएँ, क्योंकि एज ए पेरेंट्स मैं सबकी मदद करना चाहती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.